अस्सलाम वालेकुम माय टिप की family, welcome back to my channel. आज Lazeez Pakwaaan में बन रही हैं बहुत ही ज़बरदस्त bhindi, और bhindi बनाने का ये मेथड आपके साथ जो मैं शेयर कर रही हूँ, इससे आपकी bhindi बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनेगी, एकदम खिली खिली आपकी bhindi बनकर तैयार होगी। तो इन टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आप इस bhindi को बनाएं, इंशाल्लाह बहुत अच्छी बनेगी। इसको बनाने के लिए मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल करा है, हाफ कप उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। 250 ग्राम bhindi है मेरे पास, इन्हें मैंने अच्छे से धोकर सुखा लिया है। सुखाने के बाद इस तरह से पीसीज में कट कर लेंगे और bhindi यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल सूखी है। अब ऑयल अच्छे से गर्म हो गया, इसमें शामिल कर देंगे हाफ टी स्पून ज़ीरा और 3-4 हरी मिर्चें, 3-4 लहसुन के जवे, उन्हें भी ऐड कर दिया, बारीक चॉप करा था। एक बड़े साइज़ की प्याज को चॉप करके शामिल करा है और प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कोई भी कलर नहीं देंगे, बस इतना कुक करेंगे प्याज जो हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें मैं शामिल कर लूँगी 1/4 टीस्पून अजवाइन, हाथों से क्रश करके ऐड करेंगे। इससे जो bhindi का टेस्ट है वो बिल्कुल अलग आएगा और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होंगी और ये डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छी होती है। डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज को हम बस इतना फ्राई करेंगे। ये देखें आप, ये हल्की सी पिंक सी है और अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब इस स्टेज पे इसमें शामिल कर लेंगे bhindi और bhindi डालकर हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। 5 से 8 मिनट के लिए हमें इसे अच्छे से कुक करना है। Bhindi को हम पहले इसलिए गला रहे हैं क्योंकि अगर आप इसे बाद में स्पाइसेस के साथ गलाएंगे तो जो bhindi है वो बर्तन में चिपकने लगेगी, तो इसलिए हमें यहाँ पर पहले ही इसे गला लेना है। और इस स्टेप को करने से आपकी जो bhindi है बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनेगी, एक एक bhindi बिल्कुल खिली खिली बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से 5 से 8 मिनट के लिए कुक कर लिया। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ स्पाइसेस, हाफ टी स्पून कुटी लाल मिर्च, क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून धनिए का पाउडर, हाफ टी स्पून अमचूर का पाउडर और इसी के साथ इसमें जाएगा हाफ टी स्पून नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। सारे मसालों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 1 से 2 मिनट के लिए इसकी भुनाई कर लेंगे। मसालों को इसलिए हम एंड में ऐड करेंगे, अगर आप पहले ही ऐड कर देंगे bhindi के साथ तो bhindi जो है बर्तन में चिपकने लगेगी, इसलिए पहले भिंडियों को गला लेंगे और उसके बाद ही मसालों को ऐड करेंगे। जब मसाले अच्छे से भुन गए, इसमें शामिल करा एक बड़े साइज़ का टमाटर जिसे बारीक चॉप कर लिया था। इसे डालकर बस इतना कुक करेंगे कि टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ और बिल्कुल भी बर्तन को हम ढक कर नहीं रखेंगे, खुला ही इसे कुक कर लेंगे। तो यहाँ पर टमाटर जो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए थे। बस 2 से 3 मिनट के लिए मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से कुक कर लिया था सिम आंच पर। तो देखा आपने कितनी मज़ेदार सी और कितनी झटपट से bhindi बनकर तैयार होती हैं, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ, और इनका जो टेस्ट है वो बहुत ही लाजवाब है। और मेरे पास हींग अवेलेबल नहीं थी, अगर आपके पास हींग हो तो आप इसमें जब आपने ज़ीरा ऐड करा है उस टाइम पे चुटकी भर हींग भी शामिल कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर हमारी bhindi तैयार हैं। अब मैंने इसे सर्व कर लिया। आप इसे रोटी के साथ, पराठों के साथ, दाल चावल के साथ बनाइए और इन्जॉय कीजिए। और मेरी किसी भी रेसिपी को आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो अगर आपको मेरी bhindi की रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। इंशाल्लाह आने वाले टाइम में और मज़ेदार से मज़ेदार रेसिपीज़ आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें हमेशा की तरह और अपना प्यार बनाए रखें। तो अगली रेसिपी में फिर से मुलाकात करूँगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। Bye, take care.